Hey guys again welcome to our channel and good morning guys. यहाँ पर बात करने वाले हैं निफ्टी, बैंक निफ्टी और फिन निफ्टी की प्री ओपनिंग के बारे में। कहाँ पर ओपनिंग होने वाली है, गैप अप, गैप डाउन या फिर फ्लैट ओपनिंग होने वाली है। तो सबसे पहले बात करते हैं बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी के 50 मिनट के चार्ट के ऊपर बेस्ट ट्रेड सेटअप भी क्या देखने को मिलेगा अपने को। तो यहाँ पर देखेंगे आज ये जो लेवल दिख रहा है आपको, ये लेवल देखिएगा, इस लेवल के लिहाज से यहाँ पर देखेंगे 200 से लेके 160, 150 के बीच में ये लेवल एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस जोन का काम करेगा। इसके ऊपर ओपनिंग होगी, हालांकि गैप अप ओपनिंग होने वाली है, चाहे 150 पॉइंट गैप अप हो, चाहे यहाँ पर आपको 200 पॉइंट गैप अप हो, यहाँ पर गैप अप ओपनिंग होने वाली है। गैप अप ओपनिंग के बाद दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा मार्केट को करेक्ट होने दीजिए। पहले 15 मिनट की कैंडल को आपको कोई भी ट्रेड इनिशिएट नहीं करना है, वेट कीजिएगा, चाहे वन वे मोमेंटम होता है या फिर नहीं होता है। अगर आप एक बिगिनर ट्रेडर हैं तो वेट करेंगे, अगर आप थोड़े से सीखे हैं या फिर आप एक प्रो ट्रेडर हैं तभी आप यहाँ पर 50 मिनट के चार्ट के ऊपर प्रेडिक्ट करके आप ट्रेड कर सकते हैं। बाकी पहले 15 मिनट की चार्ट की कैंडल को यहाँ पर रेस्ट दीजिए, उसके बाद ट्रेड कीजिएगा। तो यहाँ पर गैप अप के बाद थोड़ा सा रिट्रेस होने दीजिए, 200, 250, 220 के आसपास आने दीजिए, बयालीस हज़ार। उसके बाद यहाँ पर कोई बुलिश कैंडल बनती है तो यहाँ पर अपन बाइंग करने की सोचेंगे। फिर यहाँ पर अपना टारगेट 360, 300 और 400 के आसपास का टारगेट लेके चल सकते हैं। और अगर इसको ब्रेक करेगा तो बहुत ही अच्छा एक मोमेंटम आपको अप साइड में कंटिन्यू देखने को मिलेगा। चलिए उसके बाद दोस्तों यहाँ पर डाउन साइड में, डाउन साइड के लिए अपन जब तक जब तक 42,000 ब्रेक नहीं होता तब तक डाउन साइड में अपनी 100% क्वांटिटी के साथ ट्रेड नहीं करेंगे। अप साइड और डाउन साइड में दोनों साइड में अपन अपनी 50-50% क्वांटिटी के साथ ही ट्रेड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये नज़र बना के रखिएगा। फिर निफ्टी में बात करते हैं। फिर निफ्टी यहाँ पर देखेंगे तो ये भी एक गैप अप ओपनिंग के साथ देखने को मिलेगी आपको। यहाँ पर 80 पॉइंट से लेके 120 पॉइंट के बीच में यहाँ पर एक गैप अप मिल सकती है फिर निफ्टी, तो यहाँ पर नज़र बना के रखिएगा। फिर निफ्टी में 18,800 के ऊपर यहाँ पर अपन बुलिश रहेंगे। और दोस्तों ये ट्रेंड लाइन ब्रेक करके अप साइड में निकलता है कंटिन्यू, तो यहाँ पर अपन कंटिन्यू एक बुलिश ट्रेड करेंगे। कुछ इस तरह का प्राइस एक्शन बना के निकलता है तो इस ट्रेंड लाइन के ऊपर यहाँ पर बुलिश ही रहेंगे। यहाँ पर इसके ऊपर कुछ इस तरह का प्राइस एक्शन बनाना चाहिए। या फिर दोस्तों 18,800 के नीचे आता है तो यहाँ पर जैसे ही 18,770 को ब्रेक करता है, 780 को ब्रेक करता है तो यहाँ पर डाउन साइड में अपन ट्रेड करेंगे। और ये लेवल ब्रेक करेगा तो दोस्तों 700, 720 और 680 का लेवल, ये देखिए ये एक सपोर्ट लेवल है, इस सपोर्ट जोन को ब्रेक करेगा तो एक अच्छा डाउन साइड में एक मोमेंटम देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर ये सपोर्ट जोन है, इन सपोर्ट जोन्स को आप रेस्पेक्ट कीजिए और इन सपोर्ट जोन के साथ ट्रेड कीजिए, तभी आप एक अच्छे ट्रेडर बन पाओगे। ये अप साइड में रेजिस्टेंस जोन है और डाउन साइड में ये सपोर्ट जोन है। मार्केट इन बिटवीन ही ट्रेड कर रहा है। जब भी ब्रेक डाउन देता है तो ये फेल करके डाउन अप साइड आ जाता है, जब भी ब्रेकआउट देता है तो ये फेल करके वापस डाउन साइड आ जाता है। तो यहाँ पर ये ट्रेप करने का पूरा सिनेरियो बना हुआ है। तो यहाँ पर फिर निफ्टी में ये नज़र बना के रखेंगे, बाकी गैप अप ओपनिंग देखने को मिलेगी। चलिए निफ्टी के अंदर देखेंगे, निफ्टी के अंदर भी काफ़ी अच्छी ट्रेंड लाइन आपको यहाँ पर दिख ही रही होगी। 50 मिनट के चार्ट के ऊपर इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तभी यहाँ पर ट्रेड कीजिएगा। ये देखिए ये ट्रेंड लाइन चल रही है, इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके अप साइड में निकलता है और रिटेस्ट करके फिर निकलता है। तो यहाँ पर बाइंग के लिए सोचेंगे, यानी कि दोस्तों सत्रह हज़ार सात सौ सत्रह हज़ार सात सौ साठ के ऊपर अपन बाइंग करने की सोचेंगे। एक स्विंग को ब्रेक करने दीजिए, इस लेवल को ब्रेक करने दीजिए और इस स्विंग को ब्रेक कीजिए। ब्रेक करेगा तो पहला इस स्विंग का, दूसरा इस स्विंग का और तीसरा इस स्विंग का और चौथा इस स्विंग का। यहाँ पर 780 तक का छोटे-छोटे टारगेट के साथ चलिए। और आपको बता रहा हूँ टारगेट छोटे ही रखिए, बड़े टारगेट के अंदर मत जाइए, क्योंकि दोस्तों मार्केट एक रेंज बॉन्ड के अंदर है, तो छोटे-छोटे टारगेट लेके चलिए, ज़्यादा बड़े टारगेट के साथ यहाँ पर ट्रेड नहीं करेंगे। और दोस्तों यहाँ पर ओपन होने वाला है मार्केट गैप अप, तो यहाँ पर थोड़ा सा रिटेस्ट करने आए फिर निकलेगा, तो यहाँ पर अपने को एक अच्छा मोमेंटम वापस देखने को मिलेगा। इस स्विंग को रिटेस्ट के बाद ब्रेक करेगा, यानी कि सत्रह छः सौ साठ को ब्रेक करेगा तो एक मोमेंटम आपको अप साइड में देखने को मिल सकता है। बट मार्केट सिनेरियो देखना होगा, मार्केट सिनेरियो यानी कि ग्लोबल मार्केट क्या कह रहा है। ग्लोबल मार्केट यहाँ पर अभी पॉजिटिव है, तो दोस्तों यहाँ पर अपने को पॉजिटिव ट्रेड करना चाहिए। अगर दोस्तों पॉजिटिव नहीं है तो अपना माइंड सेट नेगेटिव रखना चाहिए। अगर पॉजिटिव है तो पॉजिटिव ही ट्रेड करेंगे अपन, अदरवाइज अपन यहाँ पर कोई भी ट्रेड नहीं करेंगे, वेट एंड वॉच मोड में रहना प्रेफर करेंगे। जैसा कि यहाँ पर देखेंगे डाउ जोन्स यहाँ पर नेगेटिव क्लोजिंग हुई है, ये फ्यूचर मार्केट है, ये ध्यान रखिएगा। फ्यूचर मार्केट देखेंगे थोड़ा नेगेटिव चल रहा है, उसके बाद ये नैस्डैक थोड़ा नेगेटिव चल रहा है, बैंक निफ्टी नेगेटिव क्लोजिंग है, उसके बाद यहाँ पर ये भी देखेंगे नेगेटिव है। तो दोस्तों यहाँ पर नेगेटिव ज़रूर है थोड़ा सा, बट यहाँ पर मार्केट है आज के दिन गैप अप ओपन होने वाला है। और एक चीज़ आपको बता देता हूँ, आज के दिन आज के दिन आईसीआईसीआई बैंक के रिजल्ट का इम्पैक्ट भी देखने को मिलेगा, तो वो जान माइंड में रख के चलें, क्योंकि आईसीआईसीआई बैंक का जो इम्पैक्ट है वो देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर मार्केट मूव कर सकता है वन वे किसी भी साइड में, तो ये नज़र बना के रखिएगा। बाकी मिलते हैं अपन लाइव सेशन में, तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कैसे ट्रेड करना है तो मैं इसी चैनल पर नौ बज के दस मिनट के बाद लाइव आ जाऊँगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। बाकी वीडियो देखने के लिए thank you.